नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अभिषेक है और मैं Prabhat Exam के current affairs show के एक सौ अट्ठासीवें एपिसोड में आप सभी का स्वागत करता हूँ। इस श्रृंखला में हम प्रतियोगी परीक्षा के दृष्टिकोण से दिन के महत्वपूर्ण वर्तमान मामलों को कवर करते हैं। हम विभिन्न समाचार पत्रों और वेब पोर्टलों से महत्वपूर्ण समाचारों को कवर करते हैं। इस current affairs show को देखने के बाद आपको किसी भी न्यूज़ पोर्टल पर जाने की या न्यूज़पेपर पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की वीडियो से। नंबर एक, आज प्रधानमंत्री करेंगे मैरीटाइम इंडिया समिट का उद्घाटन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मैरीटाइम इंडिया समिट दो हज़ार इक्कीस का उद्घाटन करेंगे। तीन दिन तक चलने वाले इस सम्मेलन का समापन चार मार्च को होगा। मैरीटाइम इंडिया समिट का आयोजन बंदरगाह पोत और जल मार्ग मंत्रालय द्वारा किया जा रहा है। इस सम्मेलन में भाग लेने के लिए चीन के अलावा विश्व के उन सभी छप्पन देशों को आमंत्रित किया गया है जिनकी सीमाएं समुद्र से लगी हैं। इस सम्मेलन में भारतीय नौवहन क्षेत्र के लिए अगले दशक की योजना पर चर्चा होगी और वैश्विक नौवहन क्षेत्र में भारत को अग्रणी बनाने की दिशा में काम होगा। डेनमार्क को सम्मेलन में भागीदार देश बनाया गया है। नंबर दो, देश में कोविड टीकाकरण का अगला चरण कल से हुआ शुरू। पूरे देश में कोविड टीकाकरण के दूसरे चरण के तहत कल से वरिष्ठ नागरिकों और पैंतालीस वर्ष से ऊपर के बीमार लोगों को टीका लगाने का कार्य शुरू हो गया है। सभी संबंधित नागरिक कोविन टू पॉइंट ओ पोर्टल या आरोग्य सेतु ऐप का इस्तेमाल कर कहीं से भी टीकाकरण के लिए पंजीकरण कराकर टीका लगवाने के लिए समय ले सकते हैं। दस हजार सरकारी अस्पतालों में यह वैक्सीन मुफ्त लगाई जाएगी, जबकि करीब बीस हजार निजी टीकाकरण केंद्रों पर वैक्सीन का खर्च लोगों को वहन करना होगा। निजी अस्पताल कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के लिए दो सौ पचास रुपये प्रति डोज तक ले सकते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी कल दिल्ली के एम्स में कोविड नाइन्टीन टीके की पहली खुराक ली। नंबर तीन, इसरो ने ब्राजील के उपग्रह के साथ अठारह उपग्रहों का सफल लॉन्च किया। भारत ने श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से P S L V C fifty one rocket को लॉन्च किया। ये रॉकेट अपने साथ भारत, ब्राजील और अमेरिका के उन्नीस उपग्रह लेकर गया है। इन सभी उपग्रहों में सबसे विशाल ब्राजील का छह सौ सैंतीस किलोग्राम भार वाला अमेजोनिया वन उपग्रह है। यह लॉन्च इसरो के commercial wing New Space India Limited का पहला मिशन है। इसके अलावा यह इस वर्ष का भारत का पहला अंतरिक्ष मिशन भी है। नंबर चार, शून्य भेदभाव दिवस। एक मार्च को विश्व स्तर पर शून्य भेदभाव दिवस मनाया जाता है। इस दिवस को महिलाओं और लड़कियों के विरुद्ध होने वाले भेदभाव और असमानता को चुनौती देने के लक्ष्य से मनाया जाता है। इसका उद्देश्य महिलाओं के अधिकारों की रक्षा करना और उनके सशक्तिकरण और लैंगिक समानता को बढ़ावा देना है। हर साल एक मार्च को यह दिवस मनाया जाता है। इसे दो हज़ार चौदह में पहली बार संयुक्त राष्ट्र एड्स कार्यक्रम द्वारा मनाया गया था। इसे एड्स कार्यक्रम से जोड़ा जाता है, क्योंकि संयुक्त राष्ट्र का मानना है कि एड्स को मिटाने के लिए महिलाओं के साथ होने वाले भेदभाव से लड़ना महत्वपूर्ण है। नंबर पाँच, हिमा दास को असम सरकार ने डी एस पी नियुक्त किया। भारतीय धावक हिमा दास को हाल ही में असम के मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने डिप्टी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस यानी कि डी एस पी नियुक्त किया है। उन्होंने हिमा दास को अपॉइंटमेंट लेटर और वर्दी भी दी है। हिमा दास एक भारतीय धावक है। वो world under twenty athletics championship की चार सौ मीटर दौड़ स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी हैं। हिमा दास को वर्ष दो हज़ार अठारह में अर्जुन अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। आपको बता दें कि अर्जुन पुरस्कार भारत सरकार द्वारा खेल के क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिए जाने वाला एक पुरस्कार है। दोस्तों, अब समय आ गया है आज के सवाल का। सवाल है कि सत्ताईस फरवरी को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? ऑप्शंस हैं अंतर्राष्ट्रीय ध्रुवीय भालू दिवस, अंतर्राष्ट्रीय पेंगुइन दिवस, अंतर्राष्ट्रीय पांडा दिवस या अंतर्राष्ट्रीय हाथी दिवस। आप अपने जवाब हमें नीचे दिए कमेंट सेक्शन में बताएं। हम इस पर कल की वीडियो में चर्चा करेंगे। दोस्तों, कल की वीडियो में हमने आपसे पूछा था कि डेनिम ब्रांड ने हाल ही में किस अभिनेत्री को अपना ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। दोस्तों, इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी दीपिका पादुकोण। आप में से उनको बधाई जिन्हें सही जवाब मिले। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। आज की वीडियो का पी डी एफ आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और अंत में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।